कहते हैं कि प्रभू श्री राम की कृपा के बिना इस दुनिया में पत्ता भी नहीं हिलता असल में कहानिया तो बहुत होती है, बहुत कृपा भगवान की होती है बहुत लोगों को आपने देखा होगा कि जब वो अपने पीक पर आये या फिर कहा जा कि जब उनको ग्यान के प्राप्ती हुई तो बहुत कुछ उन्होंने ग्रंतों की रचना की और इसके अलमा बहुत कुछ उन्होंने दुनिया को दिया सिखाया लेकिन बहुत ऐसे कम उधारन मिलते हैं जब छोटे बच्चों को भगवान का आशिरवात प्राप्त होता है एक छोटा बच्चा डेड़ साल का महज मेरे साथ इस वक्त मौझूद है अभी इसकी उम्र साथ या आठ साल हो गई लेकिन डेड़ साल से कहा जा रहा है कि हनुमान चालीसा कंठस्त कर चुका था और उसके बाद से लगातार हनुमान चालीसा का पार्ट भी ये करता है बात करते हैं छोटे से बच्चे से अहान गोखले कहा के रहने वाले हो आप मैं एमपी में भोपाल हर्मान चालीसा का पार्ट कब से आप कर रहे हो पहले देड़ साल से सुनाईए ज़र श्री गुरुजरन सरोजरज निजमन मुकुर सुधार बरुन और अगवर मिमल जसू जो दायक फलचार बुद्धी हीन तनुजानी के सुमरो पवन कुमार बल बुद्धी विद्यादे हुमुही हर उकले से विकार जै हनुमान ग्यान गुनसागर जै कपी सति हुलोक उजागर राम दूता तुलित बल्थाम अन्यनि पुत्र पवन सुतनामा महावीर विक्रम बजरंगी कुम्ति निवार सुमत के संगी कंचन बरन बिराथ सुएसा कानल कुंडल कुंचत केसा हात बज्रो दर्जाविराजी कान्धे मूंज जिनेउ साजी पुरा याद है आपको किस तर सिखाया था आपको आपके पिता श्री ने या कैसे आपने यह सीखा मेरे पापा मुझे रोज मंदिर मे ले जाते थे तो वो बोलते थे तो मैंने सुन-सुन के आत किया सुन-सुन के सीख लिया अभी क्या क्या आता है आपको हनुमान चालीसा के अलामा रामरक्षास्तोत्र भोजन मंत्र श्री रामस्तुति और क्या आता है श्री रामस्तुति अच्छा अभी कितने साल के हो आप मैं अभी आठ साल के हूँ अभी क्या क्या सीखना है आपको जो पापा सिखा है बहुत बढ़िया ऐसे ही आप सीखते रहो बहुत आगे जाओगे तो ये होता है देखिए छोटे से बच्चे की मेमरी में जब स्कूल्स में आपने देखा होगा कि अभी बहुत को सिखाने के लिए बहुत प्रयास किया जाता है लेकिन डेड़ साल दो साल का बच्चा अगर घर के माहौल को देकर भी पूरा हनुमान चाली साब कंटस्ट कर जाए इसके अलमा कई और मंत्रों को कंटस्ट कर जाए ये वाकई में प्रभुश्री राम के क्रिपा के बिना संभो नहीं हो सकता है और इस बच्चे पर भगवान की क्रिपा है इनके माता पिता की भी तरब से कहा जाता है इनके पिता शिरी हमारे साथ हैं उन्होंने कहा कि हम तो अचांबीत थे जब फीड़ साल का बच्चा अनुवान चालीसा पढ़़ना शुरू किया क्या यह सच है कि फीड़ साल में आपके बच्चे ने शुरू कर दिया था पाट करना जी उसकी भी recording मौझूद है क्या क्या बच्छे को कंटस्त पूरा श्री राम रक्षास्तोत्र श्री राम स्तुती भोजन मंत्र हनुमान चालिसा और स्कूल की जतनी किताबे बुक्स रहती है वो पूरी की पूरी याद कर लेता है जी वैसी की वैसी घर परिवार में ऐसा माहौल था या बच्चे को मेमरी इस तरीके से कैसे ये तो पूरण और उससे हनुमान जी और श्री राम चंदर जी कर कुल देवी जी की कृपा है मुझे भी ध्यान नहीं है कि कैसे हुआ मैं तो घर में लेट आता था तो माता जी बोलती थी तो लेट आता है रोज दिया जलाता है तो बालक को ले आया कर तो मैं बालक को ले आता था बहुत छोटा था दो तीन महीने का और उसको गोधी में रखके मैं अपना दिया बाती करके और श्री राम रक्षा और हनुमाइन चाले साथ बोलता था अब ये पता नहीं कि ये कब सीख गया और जैसे इसने बोलना प्रारंब किया ये बोली रहा था हनुमाइन चाले साथ श्री राम रक्षा बच्चे के नाम क्या है? अहान गोखले कहां के रहने वाले आप लोग है? हम लोग भोपाल, मध्यपरदेश से आए हैं मूलत, महाराष्ट, रतनागरी के रहने वाले हैं कितने साल उम्र है बच्चे की? बच्चे की उम्र भी आठ साल है नौ साल का हो जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु की कृपा है, भगवार की कृपा है प्रभु श्री राम की कृपा है आपके बच्चे पर और ये छोटा बच्चा जैसे मैंने कहा कि बहुत कम उम्र में अगर हनुमान चालीसा समेट कई और मंत्रों का उच्चारण करने लगा है कंटस्ट है आप जिस स्पीड में चाहें उसे स्पीड में इस बच्चे से पढ़वा सकते हैं, पाट करवा सकते हैं और ये पूरी उसी ले में उसी धुन में ये बच्चा हनुमान चालीसा का पाट करता है तो बिना भगवान की कृपा के ये संभों नहीं और इसलिए कहा जाता कि आयुध्या में जो आ रहा है अलग-अलग भाती-भाती के रंग देखे जा रहे हैं जिसमें इस बच्चे की भगवान की प्रती आराधना और जो निश्ठा है वो भी देख रही है